हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त raja awasthi और आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्रिएटिव लाइटिंग के ऊपर आज का ये एपिसोड है और इस एपिसोड को पूरा देखिएगा क्योंकि आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से आप दो फ्लैश का यूज़ करके इंडोर पोर्ट्रेट ले सकते हैं, इंडोर हेडशॉट ले सकते हैं। और दोस्तों ये जो वीडियो होगा ये दो पार्ट में होगा। ये जो पहला पार्ट है ये शूट का है एंड सेकंड पार्ट होगा इसी फोटो का हम रिटच कैसे करते हैं, हाई एंड रिटच वगैरह हम किस तरीके से करते हैं, ये हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको आज का जो सेटअप टूर है, यानी कि आज की जो आज हम जिस तरीके से सेटिंग किए हैं वो वो सारा डिटेल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं बताऊँ, सबसे पहले जो कैमरा हम यूज़ कर रहे हैं वो है सोनी का A seven R three camera और इस कैमरे में जो मैं लेंस यूज़ कर रहा हूँ वो है सोनी का ही eighty five M M one point four G master का लेंस है। आप कोई भी कैमरा यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में होगा कि सर मेरे पास बहुत ही बेसिक कैमरा है, बहुत छोटा सा कैमरा हम यूज़ करते हैं, लाइक आप चौंतीस सौ डी यूज़ करते हैं, पैंतीस सौ डी यूज़ करते हैं या टू हंड्रेड डी यूज़ करते हैं, कोई भी कैमरा अगर आप यूज़ करते हैं डजेंट मैटर। बस मैटर ये करता है कि आप जो सेटअप मैं आज आपको समझाने वाला हूँ वो सेटअप आप एग्जैक्टली कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों, सेटअप टूर कराने से पहले मैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं। indoor lighting मास्टरी का पूरा का पूरा कोर्स हमने बनाया हुआ है और वह कोर्स अवेलेबल है हमारे वेबसाइट में और हमारे एप्लीकेशन में। आप वहां पे जाके सारा का सारा कोर्स परचेस कर सकते हैं। स्पेशली इंडोर इंडोर स्टूडियो का सारा का सारा सेटअप हमने बताया हुआ कि किस तरीके से हम लाइटिंग करते हैं, कौन कौन से इक्विपमेंट लगते हैं, कौन सी लाइट आपको लेनी चाहिए, कौन सा आपको फ्लैश लेना चाहिए, कौन सा मॉडिफायर यूज़ करना चाहिए पोर्ट्रेट्स के लिए, ये सारा कुछ आपको उस कोर्स के अंदर मिल जाएगा। तो आप चाहें तो indoor lighting मास्टरी का कोर्स हमारा ले सकते हैं। बहरहाल आज का हम जो ये शूट है वो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ करने वाले हैं। ये एपिसोड थोड़ा लंबा होगा, लेकिन एपिसोड लंबा होने के साथ-साथ आपको बहुत सारी चीज़ों को समझने का मौका मिलेगा, तो इस पूरे वीडियो में बने रहिएगा। दोस्तों ये मैंने आपको कैमरा बताया, उसके अलावा जो मैं ट्रिगर यूज़ कर रहा हूँ वो है सोनी सॉरी गोडॉक्स का एक्स वन, एक्स वन ट्रिगर है, ये सोनी सीरीज़ का है। मैं आपको लाइट एंड उसकी सेटिंग्स भी बताऊंगा। तो यहाँ पे हम जो लाइट यूज़ कर रहे हैं वो है गोडॉक्स की A D two hundred light. Godox की A D two hundred light में ये जो छोटा सा एक ऑक्टा है, मैं आपको पहले ये ऑक्टा दिखा देता हूँ। तो ये ऑक्टा हम यूज़ कर रहे हैं, इस तरीके का ऑक्टा है, बहुत ही छोटा सा। और इसका ओवरऑल सेटअप मैं आपको समझाता हूँ पहले। ये ऑक्टा में आप, मैंने आपको दिखा दिया, ऑक्टा में ये लगा हुआ है। इसके अलावा आप यहाँ पे आ जाएं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक गोडॉक्स का वी वन फ्लैश है। तो ये सिंपल सा वी वन फ्लैश है। इसके साथ हम आ, जो बैक लाइट है, back light in the sense यहाँ पे अगर मैं इसको प्रेस करता हूँ, जैसे मैं आपको एक बार ट्रिगर करके दिखाता हूँ। पहले मैंने ये लाइट ऑफ कर दिया, मैं आपको ए टू जेड सारी चीज़ बताऊंगा। यहाँ पे इनके, इनका ये वाला जो पार्ट है, इसमें ओवरऑल रिम क्रिएट करने के लिए, रिम लाइट क्रिएट करने के लिए हमने इस लाइट को डायरेक्ट यहाँ दिया हुआ है। ये लाइट हम बैकग्राउंड में नहीं दे रहे हैं, ना ही हम इस एंगल से दे रहे हैं। हमने क्या किया, जस्ट कवर किया है हमारे सब्जेक्ट से हमारे ऑब्जेक्ट को, यानी कि लाइट पूरा का पूरा कवर है। और चूंकि हम हेड शॉट ले रहे हैं इसलिए हमको ज़्यादा हेडेक नहीं है। अब ये है वी वन फ्लैश, इसका जो पावर है अभी वन इज टू वन है, वन इज टू वन यानी कि ये फुल पावर में है। यहाँ पे मेरे पास दो रिफ्लेक्टर्स हैं, आइए मैं आपको दिखाता हूँ रिफ्लेक्टर नंबर वन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है हमारा रिफ्लेक्टर वन, जो कि अगर मैं इस लाइट को यहाँ से ऐसा थ्रो करता हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारी ये जो लाइट है जब हमारे सब्जेक्ट पे पड़ेगी, यानी कि अगर इस लाइट को मैं यहाँ से, ये लाइट जब यहाँ पड़ेगी तो इसके साथ साथ ये लाइट यहाँ भी आएगी और यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर लाइट इस वाले पार्ट में भी आएगी। इससे होगा क्या कि इधर जो डार्कनेस है वो ख़त्म हो जाएगा। दूसरी बात, हमारा अक्सर यहाँ पर का हिस्सा डार्क हो जाता है, तो इस लाइट को हम, चूंकि हम दो ही लाइट यूज़ कर रहे हैं, तीसरी चौथी कोई लाइट है नहीं, तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एक और रिफ्लेक्टर यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हम जो रिफ्लेक्टर यूज़ कर रहे हैं ये गोल्डन कर रहे हैं और यहाँ पे सिल्वर कर रहे हैं। दोनों का कॉम्बिनेशन हम क्यों कर रहे हैं ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा। फिलहाल ये दोनों को आप इस तरीके से लगा सकते हैं, चाहे तो आप दोनों को गोल्डन या दोनों को सिल्वर या दोनों को व्हाइट डिफ्यूज़र भी लगा सकते हैं, या व्हाइट आप थर्माकोल शीट भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये है मेरा एंटायर सेटअप। अब मैं आपको लाइट की इंटेंसिटी बता दूं तो ये वाली लाइट मैंने रखी है वन इज टू वन में और ये वाली लाइट भी मैंने रखी है वन इज टू वन में। दोस्तों कभी भी ये हमने पूरा सेटअप ओवरऑल बना दिया है, लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं कि आपको ऐसा करना है। पहले आपको क्या टेस्ट करना है मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको लाइट ओवरऑल सेटअप करना होता है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं अभी ये वाली लाइट ऑन रखता हूँ, ये लाइट मेरी ऑन है और अभी मेरी ये वाली लाइट ऑफ है, ये वाली लाइट बिल्कुल कुछ भी नहीं है। तो आप कभी भी जब फ़ोटो शूट करें और आपको फ़ोटो में टेस्ट करना हो कि आपको किस तरीके से शूट करना है, तो हमेशा जो बैक लाइट है जिससे हम यहाँ पे रिम लाइट क्रिएट कर रहे हैं, आपको उस लाइट के ऊपर ध्यान देना है। तो मैं सबसे पहले मेरा बैकग्राउंड लाइट या बैक लाइट जो है उसको ओके करूँगा। यहाँ से मैं अपना कैमरा स्टार्ट करता हूँ। कैमरे की सेटिंग अगर मैं बताऊं आपसे तो मेरे कैमरे की जो सेटिंग है वो जेपीजी प्लस रॉ में मैं शूट कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं आपको दिखा सकता हूँ कि हमारा जो कैमरा है उसमें ये जेपी जेपेग प्लस रॉ है। इसके अलावा अगर मैं फोकसिंग की बात करूं तो मैं सिंगल पॉइंट मतलब ए एफ एस और यहाँ से फ्लेक्सिबल एरिया सेलेक्ट कर रहा हूँ ताकि मैं आराम से फोकस ट्रैक कर सकूँ आइज़ के ऊपर। अगर मैं अपने अपर्चर की सॉरी अपर्चर की बात करूँ तो 5.6 का अपर्चर है। अगर मैं वाइट बैलेंस की बात करूँ तो 5000 केल्विन का मेरा यहाँ पे वाइट बैलेंस है। क्रिएटिव स्टाइल यानी कि जो हम आ, स्टैंडर्ड या क्रिएटिव स्टाइल में मैं स्टैंडर्ड में शूट कर रहा हूँ। कंट्रास्ट जो है मैंने माइनस वन रखा हुआ है, सेचुरेशन जो है वो ज़ीरो है और यहाँ पे शार्पनेस भी ज़ीरो है। तो ये मेरी ओवरऑल सेटिंग है। यहाँ पे ट्रिगर मैंने लगाया हुआ है, चैनल मैंने रखा हुआ है वन। और अगर मैं ग्रुप की बात करूँ तो मेरा जो ग्रुप ए है वो मैंने बैकलाइट में रखा है और ग्रुप बी जो है वो मैंने रखा हुआ है यहाँ पे मेन लाइट पे। तो ये पूरा इंटायर सेटअप मैंने आपको समझाया। अगर आपको ग्रुप और चैनल सेट करने नहीं आता तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो मैं पूरा डिटेल में बता दूंगा कि आपको ग्रुप और चैनल कैसे सेट करना है। फिलहाल यहाँ पे ये सेटिंग है, अंकित भाई एकदम रेडी हैं। और हाँ, मैंने मेन आदमी से आपको मिलवाना भूल गया। <laughs> अंकित बहुत देर से जमाई ले रहे हैं क्योंकि हम काफ़ी देर से उनको परेशान कर रहे हैं। तो ये सेटअप होने का था लगभग 12 बजे और अभी तकरीबन 4 बज गए हैं। 12 से 4 बजे तक हमने उनको बिठा के रखा हुआ है, तो इतने पेशेंस के लिए उनका बहुत बहुत शुक्रिया है। तो यहाँ पे अब हम रिम लाइट पहले सेट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये मैंने फ़ोटो पूरा ओवरऑल सेट करके रखा है। शटर स्पीड मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल 500 की रखा हूँ क्योंकि मेरे पास गोडॉक्स की लाइट है, तो मैं यहाँ पे हाई सिंक टेक्निक यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि मुझे ओवरऑल थोड़ा सा डार्क करना है। तो ये बेनिफिट है गोडॉक्स की लाइट या गोडॉक्स के फ्लैश यूज़ करने का। तो मैंने 500 का शटर रखा हुआ है, देखते हैं इसमें क्या एक्सपोजर आता है। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ओवरऑल पूरा का पूरा एरिया डार्क है और बहुत ही अच्छे से रिम लाइट क्रिएट हो गई है। बहुत ही शानदार तरीके से मेरी जो रिम लाइट है वो क्रिएट है। यहाँ पे अगर हेयर्स पे हम देखें तो ओवरऑल पूरा हेयर अच्छे से कवर हो गया है हमारा लाइटिंग के थ्रू। तो जब भी आप इस तरीके से लाइट सेटअप करें तो याद रखें दो फ्लैश अगर आपके पास है तो एक से आप रिम लाइट जरूर क्रिएट करें। रिम लाइट क्रिएट करने का बेनिफिट ये होता है कि आपका सब्जेक्ट हमेशा इल्यूमिनेट दिखता है बैकग्राउंड से। यहाँ पे ये टेक्निक बहुत ज़्यादा काम आती है। अब दोस्तों ये हमने सेटअप कर लिया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इस लाइट को ऑन कर देते हैं। तो ये लाइट मैंने ऑन कर दी। अब यहाँ पे इस लाइट को, इस लाइट की हाइट कितनी होनी चाहिए, इसकी दूरी कितनी होनी चाहिए, ये बहुत बड़ा एक, एक बहुत बड़ा चैप्टर है। तो आपको लग रहा होगा कि यार ये देखिए हमने पहले सेटअप करके समझाने के लिए आपको बता दिया है। अदरवाइज अगर आप इतने दूर रखेंगे तो क्या होगा, इतने पास रखेंगे तो क्या होगा, अगर मैं इसको ऐसे नीचे रख देता हूँ ऐसा तो क्या होगा। ये सारी चीज़ें बहुत डिटेल्स में समझने वाली बात है और ये एक वीडियो में आ, मतलब एक वीडियो में समझा पाना पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक अंदाजन इतने दूरी में रखता हूँ इसको और यहाँ से इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। ये जो लाइटिंग स्टाइल है एक तरीके से थोड़ा सा रैम्ब्रेंट स्टाइल में है, तो यहाँ से हमने रैम्ब्रेंट सेटअप किया हुआ है। अगर आपको रैम्ब्रेंट और सारे लाइटों का डिटेल सीखना है तो आप हमारे indoor lighting mastery course में जाके सीख सकते हैं। अदरवाइज इस तरीके से अगर आप पोर्ट्रेट देखते हैं तो डेफिनेटली पोर्ट्रेट बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ से मैं एक शूट करके देखता हूँ और सबसे पहले मैं टेस्ट कर देता हूँ। लाइट मैंने ऑन किया है, बिल्कुल लाइट एकदम ओके है। अब आप देख सकते हैं जब मैं लाइट को यहाँ से एक फॉल्स क्लिक कर, मतलब इस तरीके से थ्रो कराता हूँ तो देखना ये लाइट जो है यहाँ टकरा के उनके राइट वाले जो गाल है उसमें आती है। ये देखिए इस तरीके से। तो ये बेनिफिट होता है आपका अगर आप ऐसा यूज़ करते हैं तो। प्लस हमारा जो बैकग्राउंड लाइट जो है, जो बैक से आ रही है जो भी लाइट, वो भी लाइट एक तरीके से स्प्रेड होके यहाँ टकरा के इनके इस फेस पे थोड़ा सा फिलर का काम करती है। तो इस तरीके से आप काफ़ी खूबसूरती से लाइट सेट कर, कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको क्या करता हूँ, इसको एक बार हटा देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ इधर, और यहाँ पे ये जो मेरा रिफ्लेक्टर है इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ। तो ये दोनों मैंने हटा दिया और अभी मैं सिर्फ इन दो लाइट्स के साथ आपको सेट करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद इसको जब ऐड करेंगे तो देखिएगा कितना मज़ा आता है। तो यहाँ पे अभी मेरे पास सिर्फ दो लाइट्स हैं और ये मैं ले लेता हूँ एक हेडशॉट। ठीक है अंकित रेडी? नाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे, मेरा जो सब्जेक्ट है, जो अंकित भाई, उनका फ़ोटो काफ़ी काफ़ी बेहतरीन आया है। बट एक साइड जो है, यानी ये वाला जो साइड पार्ट है वो बहुत ज़्यादा डार्क है। ओवरऑल सब, सब कुछ अच्छा है, बट इधर का पार्ट एकदम ज़्यादा डार्क है। अगर आपके क्लाइंट्स इसको प्रीफर करते हैं, उनको ये अच्छा लगता है तब अच्छी बात है, और अदरवाइज़ फिर आपको इस तरीके से रिफ्लेक्टर यूज़ करना चाहिए। अब मैं रिफ्लेक्टर ऐड कर देता हूँ, यहाँ पे एक ऐड कर दिया मैंने और यहाँ पे सेकंड रिफ्लेक्टर ऐड कर देता हूँ। तो ये मैंने दूसरा रिफ्लेक्टर ऐड कर दिया इस तरीके से। अब क्या हो रहा है कि मेरी लाइट यहाँ से थ्रो कर रही है। तो अब एक बार हम चेक करते हैं दोस्तों, ये वाली जो फोटोज़ है ना, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप डाउनलोड करके इसको एडिट करके मुझे भेज सकते हैं। और ऐसा अगर आप करते हैं तो मैं देखता हूँ कि मैं देखूंगा किसकी फ़ोटो बहुत अच्छी आई है, कौन बेहतरीन एडिट किया है, और जो भी बहुत अच्छा एडिट करेगा डेफिनेटली मैं उस फोटो को अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में लगाऊंगा और आपका भी इंस्टाग्राम स्टोरी इससे प्रमोट हो सकता है मेरे थ्रू। तो यहाँ पे अंकित आप रेडी ना, कोई दिक्कत थोड़ी है, फोटो शेयर कर सकते हैं ना, तो अंकित भाई को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है प्लीज। <laughs> तो यहाँ पे हम अगेन फिर से करते हैं। मैंने सेटिंग में कोई भी छेड़छाड़ छेड़खानी नहीं किया है, सारा कुछ सेटिंग सेम है, सिर्फ और सिर्फ मैंने यहाँ पे एक दो रिफ्लेक्टर्स लगाए हैं और इसका इफेक्ट देखते हैं कि क्या आता है। ठीक है, थोड़ा सा फेस डाउन कीजिएगा, ओके, हाँ यहाँ देखिएगा, यस नाइस। थोड़ा सा मैं शटर डाउन कर लेता हूँ और लेता हूँ कुछ फ़ोटोज़। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो भी जो भी शेडो था वो सब ख़त्म हो गया। अब सिर्फ आपको फटाफट शॉट्स लेने हैं, तो यहाँ पे अंकित भाई के हम कुछ कुछ शॉट लेते हैं अपने हिसाब से, थोड़ा थोड़ा आप चेंज करिएगा फेस का डायरेक्शन, ठीक है।
Check the mic and make sure it sound right, boy.
तो दोस्तों यहाँ पे हो गया हमारा शूट ओवर, शूट ख़त्म हो चुका है और इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा एपिसोड होगा इन्हीं फ़ोटोज़ का रीटच के ऊपर होगा। तो इन फ़ोटोज़ के रीटच को देखना मत भूलिएगा कि आप किस तरीके से आपको रीटच करना है, बहुत ही ईजी तरीके से और बहुत ही प्रॉपर तरीके से।
It sound right, boy.
तो यहाँ पे आपको ये एपिसोड कैसा लगा आप हमको बताइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको और कौन से टॉपिक्स पे और भी ज़्यादा कवरेज चाहिए। तो फिलहाल यहाँ पे thank you so much Ankit ji, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप पूरे वीडियो में हमारे साथ थे। और अगेन अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को ज़रूर दबाना। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आपने अभी तक मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया तो फटाफट इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए। आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much. Raja Awasthi signing off.
It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.